हेलो गाइस, आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं Realme के उन सभी फ़ोन्स के बारे में जिनके अंदर हमें Android ten का अपडेट देखने को मिलेगा। और दोस्तों आज के इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि Realme के किस डिवाइस के अंदर Android ten का अपडेट आपको कब तक देखने को मिलेगा और किस डिवाइस के अंदर आपको Android ten का अपडेट देखने को नहीं मिलेगा। और साथ ही साथ दोस्तों मैं आपको आज के इस वीडियो में डार्क मोड के बारे में भी बताऊंगा। जैसा कि आपको पता है काफ़ी सारे ऐसे लोग होते हैं जिनको अपने फ़ोन के अंदर डार्क मोड पसंद होता है। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में मैं आपको डार्क मोड और Android ten से रिलेटेड काफ़ी सारी इन्फॉर्मेशन देने वाला हूं और फुल डिटेल्स में आपको बताऊंगा कि किस फ़ोन के अंदर हमें Android ten का अपडेट देखने को मिलेगा और साथ ही साथ मैं आपको टाइम भी बताऊंगा कि किस टाइम तक ये आपको देखने को मिलेगा आपके फ़ोन के अंदर। तो चलिए दोस्तों फाइनली आज का वीडियो शुरू करते हैं। तो जैसा कि दोस्तों आप यहाँ स्क्रीन पे देख रहे हैं, यहाँ Realme ने एक फ़ोटो शेयर किया है और इस फोटो के अंदर Realme ने जो Android ten का अपडेट है उसको तीन भागों में डिवाइड किया है। जी हाँ दोस्तों, यहाँ क्यू वन, क्यू टू और क्यू थ्री। अब यहाँ क्यू वन का क्या मतलब है चलिए मैं आपको बता देता हूँ, और क्यू टू का क्या मतलब है और क्यू थ्री का क्या मतलब है। दोस्तों यहाँ क्यू वन का मतलब ये होता है क्वार्टर वन। अब क्वार्टर वन से यहाँ हमारा मतलब है कि जनवरी, फरवरी, मार्च, यानी किसी भी साल का क्यू वन जो होता है यानी क्वार्टर वन जो होता है, यानी स्टार्टिंग के जो थ्री मंथ होते हैं जनवरी, फरवरी और मार्च, इन तीन महीनों को क्यू वन कहते हैं। और बाकी के तीन मंथ जो इससे नेक्स्ट थ्री मंथ होते हैं वो क्यू टू होते हैं और इससे नेक्स्ट थ्री मंथ जो होते हैं वो क्यू थ्री होते हैं। तो दोस्तों इस तरह से यहाँ एक साल के अंदर यहाँ क्यू फोर तक हमारे हमें देखने को मिलते हैं। चलिए खैर दोस्तों अब बात कर लेते हैं कि किस फोन के अंदर हमें सबसे पहला अपडेट मिलेगा Android ten का। तो दोस्तों यहाँ क्यू वन के अंदर जो लिस्ट जारी की गई है इस लिस्ट के अनुसार यहाँ Realme three Pro को सबसे पहले Android ten का अपडेट देखने को मिलेगा, जो कि जनवरी से मार्च के बीच में हमें देखने को मिल जाएगा। और साथ ही साथ यहाँ Realme five Pro और Realme X और Realme X T, दोस्तों ये जो चार फोन है इन चार फोन के अंदर हमें क्यू वन के अंदर Android ten का अपडेट देखने को मिल जाएगा। बाकी यहाँ बात कर लेते हैं क्यू टू के अंदर। तो दोस्तों यहाँ क्वार्टर टू के अंदर जो कि यहाँ मार्च के बाद जो अपडेट हमें देखने को मिलेगा Android ten का वो Realme three, Realme five और Realme three आई, इन तीन फ़ोन के अंदर हमें देखने को मिलेगा। खैर दोस्तों अब बात कर लेते हैं फाइनली यहाँ क्यू थ्री के बारे में कि यहाँ क्यू थ्री के अंदर यानी क्वार्टर थ्री के अंदर हमें किस फ़ोन के अंदर Android ten का अपडेट देखने को मिलेगा। तो जैसा कि आप इस पिक्चर में देख रहे हैं यहाँ साफ साफ मेंशन किया गया है कि Realme two Pro के अंदर भी हमें Android ten का अपडेट देखने को मिलेगा, बट यहाँ हमें सबसे लास्ट में इस फ़ोन के अंदर देखने को मिलेगा। खैर दोस्तों अब बात कर लेते हैं बाकी के जितने भी फ़ोन्स हैं, जैसे कि Realme two है, Realme you one है और बाकी जितने भी Realme one और Realme के सी सीरीज के जो भी फ़ोन है उन सभी के अंदर हमें Android ten का अपडेट देखने को मिलेगा या नहीं। तो दोस्तों यहाँ मैं आपको एक बात कंफर्म कर दूं कि यहाँ फिलहाल अभी Realme की तरफ से कोई भी ऑफिशियल अनाउंसमेंट नहीं हुआ है इन फ़ोन्स को लेके। अगर इन फ्यूचर कोई भी अनाउंसमेंट होता है इन फ़ोन्स को लेके तो मैं उसके बारे में आपको अलग से वीडियो बना के बता दूंगा, बट अभी फिलहाल ये कहना मुश्किल है कि इन फ़ोन्स के अंदर भी हमें Android ten का अपडेट देखने को मिलेगा या नहीं। खैर दोस्तों अब बात कर लेते हैं डार्क मोड की। ये डार्क मोड क्या है दोस्तों, यहाँ डार्क मोड किस किस फ़ोन को देखने को मिलेगा। अब दोस्तों यहाँ अगर डार्क मोड की बात की जाए तो यहाँ डार्क मोड भी यहाँ Realme के सभी डिवाइसेस के अंदर हमें धीरे धीरे देखने को मिल रहा है। हालांकि यहाँ Realme X T के अंदर ऑलरेडी हमें ये आउट ऑफ the box देखने को मिलेगा, यानी कि मिल भी रहा है। अब दोस्तों यहाँ बात कर लेते हैं कि आपको यहाँ आपके ओल्ड डिवाइस के अंदर, यानी कि आपका अगर जो भी ओल्ड डिवाइस है Realme का, उसके अंदर अगर आप डार्क मोड एनेबल करना चाहते हैं तो आपको यानी कि ये किस तरह से मिलेगा। तो दोस्तों यहाँ Realme एक छोटी सी अपडेट के थ्रू यहाँ डार्क मोड को Realme के सभी फ़ोन्स के अंदर अवेलेबल करा कराएगा, जिससे कि आपके जो ओल्ड डिवाइसेस हैं उन सभी के अंदर भी, Realme के जितने भी ओल्ड डिवाइस हैं उन सभी के अंदर आपको डार्क मोड का ऑप्शन सेटिंग्स के अंदर ही मिल जाएगा, जिसे आप डायरेक्टली सेटिंग्स में जाके इनेबल करके उसको यूज़ कर सकते हैं। और जब दोस्तों यहाँ डार्क मोड को आप इनेबल कर देते हैं तो इनेबल करने के बाद आपके फ़ोन का जो लुक है वो कम्प्लीटली डार्क हो जाएगा। और डार्क होने के बाद आपको जो स्क्रीन पे ये कुछ फोटो शेयर मैं आपको कर रहा हूँ, यहाँ आपको कुछ इस तरह का आपका फ़ोन आपको देखने को मिलेगा। तो दोस्तों इस तरह से आज की इस वीडियो में मैंने आपको यहाँ Realme के जितने भी फ़ोन्स हैं जिनके अंदर हमें Android ten का अपडेट देखने को मिलेगा और उन कब हमें देखने को मिलेगा, इन सब की इन्फॉर्मेशन मैंने आपको दी। और साथ ही साथ दोस्तों मैंने आपको बताया कि Realme के जितने भी फ़ोन्स हैं उन सभी के अंदर हमें डार्क मोड कैसे और किस तरह से देखने को मिलेगा। अभी फिलहाल यहाँ टाइम फिक्स नहीं है डार्क मोड की अपडेट का, बट यहाँ धीरे धीरे आपको ये सभी फ़ोन्स के अंदर मिलने के पूरे पूरे चांस हैं। खैर दोस्तों फिलहाल इस वीडियो में सिर्फ इतना ही था और मुझे उम्मीद है कि आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया है तो प्लीज़ आप इस वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। तो चलिए फिलहाल इस वीडियो को फिनिश करते हैं, मिलते हैं ऐसी एक और मज़ेदार वीडियो के साथ।